भिलनी महा तपस्विनी शबरी जाको नाम मतंग मुनी कहकर गए तो है मिलेंगे राम सोने की चडिया माभारती और सत्य सनातन धर्म के सबसे आदर्श पुरुष मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जो वर्षों की तपस्या के बाद रिशि मुनियों को भी नहीं मिलते मगर एक भिलनी शबरी के घर स्वैम चल के आके न सिर्फ दर्शन देते हैं बल्कि उस भेलनी के जूठे बेर भी खाते हैं और बाबा तुलसी ने क्या खोब कहा है कि प्रबल प्रीम के पाले पढ़कर प्रभुका नियम बदलते देखा अपना मान भले टल जाए भक्त का मान न टलते देखा भाव नहीं तो कुछ भी नहीं है लाख करो गुणगान भाव के भूखे हैं भगवान भाव के भूखे हैं भगवान भाव के भूखे हैं भगवान भाव नहीं तो कुछ भी नहीं है लाख करो गुणगान भाव के भूखे हैं भगवान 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 एक थी शबरी भक्तन न्योच्छावर करके तन मन मतंग मुनी के संग में करती थी प्रभु का कीर्तन बागों से चुन चुन लाती प्रभु को पूल चड़ाती गंगा के पावन जल से रोज असनान कराती चरण धोके श्री राम का करती चरण धोके श्री राम का करती चरण अमृत का पान भाव के भूके हैं बगवान धैर ये एक ऐसा प्रसाद है जो इनसान को महान बना देता है मतंग मुनी मा शबरी से कह गए कि शबरी तेरे दरवाजे राम जरूर आएंगे और शबरी ने दस हजार साल तक प्रतिक्षा किया शबरी को देखने वाले न सिर्फ उसे पागल कहते थे बलकि कहते थे ये कोण दिखात को दीमा नारी ते उत जाती है मूद भरी छिन भीतर बाहर होत छिन सुपसो नहीं बैठत एक खरी यही के तनमे कचुपीर भई ये वियोगिन मान समाही जरी अब जान पड़ी रगुनात्र के प्रेम की मूरती रूप ये है मतंग शबरी को बताए बहु भांती समझाए सबर कर कुछ दिन शबरी मिलन के दिन अब आए राम जी तुमसे मिलेंगे मेरी कुटिया में आकर शबरी को धैरे बंधा कर समाधी लिये गुरुवर राम नाम में लिन हो गई गुरु सिपा कर ग्यान भाव के भूखे है भगवान भाव के भूखे है भगवान भाव के भूखे है भगवान मा शबरी के गुरु महामुनी मतंग जब अपने नश्वर शरीर का त्याग कर रहे थे तब मा शबरी ने उनसे पूछा हे गुरुवर मुझे मेरे राम कहा मिलेंगे इस पर महामुनी मतंग ने शबरी को जवाब दिया कि शबरी हरे दुनिया राम को डूणती है मगर तू तो ऐसी खुश नसीब है कि तेरे दर्वाजे राम स्वैम चल कर आएंगे मा शबरी को अपने गुरु की बातों पर अटूट विश्वास हो गया मा शबरी हर रोज राहों पर फूल विझाती थी चुन चुन कर मीठे वेर चक चक कर इकठा करती थी ठाकि मेरे प्रभुष राम जब आएंगे तो बड़े प्यार से इसका भोग लगाएंगे राहों पर फूल भी बड़ी सावधाने से शबरी मा बिचाती थी शबरी मा सोचती थी कि मेरे गुर्वर कहके गए है कि प्रभुष राम के पैर में कहीं कोई काटा न चुप जाए राह पे फूल भी चाती वो मीठे वेर को लाती मेरे प्रभु राम आएंगे नैनों में सपने सजाती मेरे प्रभु राम आएंगे नैनों में सपने सजाती राम से प्रीत लगा के वो निश दिन राम पुकारे ओ मरिया बीती जाए रे के अखियां पंत निहारे जर जर हो गई काया फिर भी बसे राम में प्राण भाव के भूखे हैं भगवान भाव के भूखे हैं भगवान भाव की जूखी हैं भगवान भाव की जूखी हैं भगवान समय समय के साथ बीतता गया माशबरी अब बुढ़ी हो गई माशबरी की उम्र जैसे जैसे बढ़ती गई प्रभुश्री राम के प्रती उसका प्यार और भी ज्यादा गहरा होता गया माशबरी जो इस जन्म में तो भीलनी हुई थी मगर अपने पूर्व जन्म में वो एक बहुत बड़े राजा की रानी थी प्रियाग राज जहां पर कुम्भ का मेला लगता है एक बार वो अपने राजा के साथ उसी कुम्भ के मेले को देखने पहुँची अपने पूर्व जन्म में भी माशबरी को प्रभुश्री राम से उतना ही जादा प्यार था उस वक्त रानी ने अपने पती से ये इक्षा जताई कि मैं बाहर जाकर संत महात्माओं के साथ भजन कीर्टन करूंगी जिस पर उसकी राजा पती ने ये कहकर मना कर दिया कि एक महारानी को इस तरह के छोटी लोगों के साथ बैठना शोगा नहीं देता ये बात महारानी के हरदय में चुप गई महारानी ने गंगा के पानी में जाकर अपने प्राण त्याग दिये और इश्वर से कहा हे मेरे प्रभू हे मेरे राम इस जन्म में तो आपने मुझे बहुत खुबसूरत बनाया है अगले जन्म में चाहे मुझे कुरूप बना देना इस जन्म में आपने मुझे उच्चि कुल में जन्म दिया है अगले जन्म में चाहे तो मुझे भीलनी बना देना मगर हे प्रभु मेरा अगला जन्द जब भी हो मुझे ये सौभाग ये जरूर देना कि मैं तुम्हारे नाम को चपू मैं तुम्हारा नाम लू मुझ पर कोई बंधन न हो वो राजकुमारी अगले जन्द में माशबरी बनी वही माशबरी जो कुटिया में प्रभु श्री राम की राह देख रही थी वो सुन्दर आसन लगाके स्वच्छ कुटिया को सजाके राह आचल से बुहारे प्रभु का ध्यान लगाके राह आचल से बुहारे प्रभु का ध्यान लगाके और ना अब तड़ पाओ, राम मेरे आभी जाओ, दरस बिन शबरी व्याकुल, राम मेरे दरस दिखाओ दरस की आस लगी मेरे प्रभुजी, पून करो अर्मान, भाव के भूखे हैं भगवान अजगर करे न चाकरी पंची करे न काम, दास मलू का कह गए, सब के दाता राम और हम सब के परम पूज्य, बाबा तुनसी दास ने राम सरित मानस में भी कहा है राम से बड़ा, राम का नाम और यही काम माता शबरी दिन राद कर रही थी बस वो एक ही बात बार बार बोले जा रही थी कि मेरे राम आएंगे मेरे राम आएंगे वो हर वक्त हे राम, हे राम बोलती रहती थी प्रभूश्री राम जब अपने भाई लखन के साथ माता सीता की खोज में वन में दर दर भटक रहे थे उनके कानों में ये आवाज हुंजी उन्होंने अपने भाई लखन से कहा प्रिय अनुझ ध्यान से सुनो मेरी एक माता है जो वर्षों से मेरी प्रतिक्षा कर रही है मैं भी अपने माता को देखने के लिए बहुत व्याकुल हो रहा हूँ चलो अनुझ माता शबरी की कुटिया में चलते हैं प्रभूश्री राम माता शबरी की कुटिया में आते हैं माता शबरी की नजर जब प्रभू श्री राम के उपर पड़ती है तो माता की आँखों से खुशियों के आँसु धारा प्रवा बहने लगते है माता शबरी रो रो के कहने लगती है मेरे राम आप आगए मेरे राम आप आगए आँसु भरी आँखों से माशबरी प्रभुश्री राम और वीर लखन को देखे जा रही थी दोनों हाथों को जोड़ कर दोडे दोडे माशबरी ने प्रभुश्री राम के पैर पकड़ लिये और कहने लगी मेरे राम मैं तो दो जन्मों से आपकी प्तिकषा कर रही थी लोग मुझे पागल बुला रहे थे मेरे कुरुदेव ने मुझसे कहा था कि शबरी राम लक्षमण के साथ एक दिन तेरी कुटिया में सरूर आएंगे सरूर आएंगे राम संग लखन को आते देखी प्रभु को मुसकाते प्रभु के पास में आई कुटिया से दोड लगाते राम से मिलन हुआ जब तो शबरी सुध बुध खो गई प्रभु के पाहों पकड के भाव में विहवल हो गई तभु के पाहों पकड के भाव में विहवल हो गई खुशी के आंसों से पग धोए भक्त न शबरी समान भाव के भूखे हैं भगवान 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 मित्रों मैं रविराज आप सबको आज एक बात बताना चाहूंगा वो बात जो मुझे मेरे गुरुदेव फरीद हसन खान साहब ने बताई है और वो बात ये है कि इश्वर को हमारी जरुवत नहीं है हमें इश्वर की जरुवत है इश्वर हमारे बिना भी पूर्ण है मगर हम इश्वर की बिना हमेशा ही अपूर्ण है हम पैदा तो इनसान के रूप में होते है मगर अंत में हमें उसी परमात्मा के पास जाना होता है इसलिए हमें जीवन में हर वो कार्य करना चाहिए जो इश्वर को पसंद हो और इश्वर को सिर्फ यही पसंद है कि हम नेक दिल बने दयालू बने और सदैव ही अच्छाई के मार्ग पर चलें चाहे कितनी भी कठिनाई क्यों न हो और हमेशा अपने परमात्मा को याद करते रहें चाहे इश्वर के रूप में चाहे अल्लाह के रूप में गुरुनानक देवजी के रूप में चाहे इसा मसी के रूप में जो भी इंसान इश्वर को याद रखता है वो कभी जीवन में किसी का बुरा नहीं कर सकता बुरा करना तो दूर की बात है वो किसी का बुरा सोच भी नहीं सकता है उसका मन हमेशा साफ और शान्त रहता है मन हो गर निर्मल संजय रभुजी तोड़े आते प्रसाद की बात करें क्या वो जुठे बेर विखाते पात है सची लेकिन हम सब इस से है अन्जान भाव के भूखे है भगवान भाव के भूखे है भगवान भाव नहीं तो कुछ भी नहीं है लाख करो गुणगान भाव के भूखे हैं भगवान इस कथा के लेखक, पंडित संजे तिवारी जी, साउंड इंजीनियर, श्री कैलास डिन्रियाल जी, मैक्स स्टूडियो दिल्ली, संगितकार लवली शर्मा, मैं आपका अपना रविराज, और भी म्यूसिक परिवार की तरफ से, आप सभी को कोटी कोटी प्रणाम करता हूँ, किसी भी तुर्टी के लिए, हम श्रमा प्राद की लिए,